हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में था लोगों की तरफ से, इसलिए मैं बना रहा हूँ आपके लिए Nothing Phone 1 versus iPhone 11। बहुत लोग बोल रहे थे यार कैसे कंपेयर कर सकते हो, कैसे कंपेयर सकते हो, तो आपको बताता हूँ मैं कैसे कंपेयर किया जाता है Nothing Phone 1 को iPhone 11 से। सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि वीडियो जो है ये बहुत स्पेशल है और इस वीडियो के अंदर हम आपकी फेवरेट कंपनी जो एप्पल है उसके शेयर्स जो है आपको फ्री में देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो के बीच में ही आपके एप्पल के फ्री शेयर्स जो है वो आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पे और जो रीज़न है ये वीडियो को इंपॉर्टेंट जो चीज़ बनाती है वो है दोनों फ़ोन के Pricing. तो यहाँ पे iPhone 11 जो है इसकी एम आर पी पचास हज़ार रुपये है, लेकिन फ्लिपकार्ट वगैरह पे चालीस हज़ार रुपये के आसपास मिल जाता है। अभी मैंने वीडियो बनाने के टाइम पे चेक किया, प्राइस फोर्टी फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास मिल रहा है। और Nothing Phone 1 भी जो है ये 30 से 35,000 के बीच में मिलता है। 30 का तो नहीं मिलता, 32 से लेके 35, 36 तक जाता है। तो यहाँ पे दोनों के बीच में क्रॉस शॉपिंग की जा सकती है, मतलब इतना कोई बड़ा प्राइस डिफरेंस नहीं है। और ऑफलाइन मार्केट में iPhone 11 जो है ये आपको 35 के आसपास भी मिलेगा, क्योंकि पहले ऑनलाइन सेल्स में 35,000 में iPhone 11 हमको देखने कई बार मिल चुका है। तो दोनों बहुत ही सिमिलरली प्राइस्ड है और दोनों में से कौन सा आपको लेना चाहिए ये आज हम चेकआउट करने वाले। iPhone 11 2018 का फ़ोन है, उस टाइम पे 80,000 में लॉन्च हुआ था। तो उस टाइम का 80,000 का फ़ोन आज कहाँ पे स्टैंड करता है, क्या पैंतीस हज़ार रुपये के एंड्रॉइड फ़ोन को आज ये टक्कर दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, बुरी तरह आ जाएगा, चेकआउट करेंगे हम आज इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं looks और design के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Nothing Phone 1 जो है ये आईफोन से ही इंस्पायर्ड एक फ़ोन है, कॉपी फ़ोन है, जो बोलना चाहे बोल सकते हैं। वैसी वर्टिकल camera का सेटअप है, साइड इसके फ्लैट है आईफोन 12 जैसे, iPhone 11 के जो है राउंडेड कॉर्नर्स है, बाकी जो लुक है बहुत ही सिमिलर है। तो देखने में जो इसका design है वो काफ़ी आईफोन से मिलता जुलता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ का फ़र्क है आईफोन से या किसी भी फ़ोन से नथिंग के अंदर के यहाँ पे ये ग्लिफ लाइटिंग दी हुई है। तो पीछे ये छैया छैया वाली लाइटिंग अगर आपको पसंद है, इस टाइप का फ़ोन अगर आपका चमकते रहे तो आप ये वाले फ़ोन के लिए जा सकते हैं। ये यूज़फुल भी होती है, नोटिफिकेशन लाइट का काम भी करती है, रिंगटोन जब बजती है तब भी आपको ये नोटिफाई करता है, और फोटोज़ और वीडियोज़ लेने के टाइम पे भी जो है ये लाइट एक फिलर लाइट का काम करती है। तो ये काम की भी हो सकती है, लेकिन मैं पर्टिकुलरली ये टाइप के design का कोई फ़ैन नहीं हूँ। आपको अगर पसंद है तो आप डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर build quality की बात करें तो यहाँ पे मटेरियल्स जो इस्तेमाल किए गए हैं वो काफ़ी सिमिलर है, जैसे साइड्स जो है एल्यूमिनियम के हैं, तो काफ़ी रोबस्ट इसका design है। और यहाँ पे ग्लास बैक दिया हुआ है, फ्रंट तो ग्लास का होता है, ये सभी फोन में ग्लास बैक दिया हुआ है। तो दोनों का आपको build quality सिमिलर लगेगी देखने में, लेकिन जब आप यूज़ करेंगे तो आपको फ़र्क महसूस होगा, क्योंकि नथिंग फ़ोन से जो है iPhone 11 वेल बिल्ड है। Nothing Phone 1 जो है ये I P fifty three की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस क्या आता है। अब डस्ट और वाटर रेजिस्टेंस है, ये सिर्फ वाटर रेजिस्टेंस नहीं है, ये बात का ध्यान रखना। तो इसमें धूल आसानी से ले जाती है और पानी और मॉइस्चर भी जो है इसके बैक पैनल में ईजिली घुस जाता है। जो लोगों ने इस्तेमाल किया उन्होंने Twitter पे भी डाला है, बहुत सारे लोगों को आप चेकआउट कर सकते हो। ये बैक पैनल में ईजिली जो है इसके डस्ट चली जाती है और पानी तो बड़े आराम से चला जाता है। तो अगर आप रफ यूज़ करना चाहते हो तो नथिंग फ़ोन आपके लिए नहीं है, रफ यूज़ के लिए आईफोन बेटर चॉइस रहेगी। I P sixty eight की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस क्या आता है, इंडस्ट्री में यही टॉप ऑफ द लाइन है सभी फ़ोन्स के अंदर, लेटेस्ट आईफोन है उनके अंदर भी पानी वगैरह में आप भिगाएंगे, डस्टी एनवायरनमेंट में लेके जाएंगे तो ये ख़राब नहीं होगा। तो build quality के मामले में जो है मैं iPhone 11 को ही प्रेफर करूंगा एनी डे। बाकी दोनों का वेट वगैरह जो है वो सिमिलर ही है, हालांकि Nothing Phone 1 बड़ा फ़ोन है फिर भी दोनों ही 195 ग्राम्स के हैं, तो दोनों के अंदर जो इन हैंड फील है आपको वो काफ़ी अच्छी आएगी। iPhone 11 का ये राउंडेड कॉर्नर्स की वजह से थोड़ा design कंफर्टेबल है और नथिंग फ़ोन का ये जो शार्प एजेस है इससे थोड़ा अनकंफर्टेबल हो सकता है, लेकिन सब मॉडर्न आईफोन्स भी वैसे ही आते हैं तो अनकंफर्टेबल वो भी है ये भी है, केस के साथ यूज़ करेंगे तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा। अब बात करते हैं इस display की, क्योंकि यही सबसे बड़ा जो है डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है। ये ओलेड पैनल है नथिंग के अंदर, आईफोन के अंदर एलसीडी पैनल आता है, नथिंग के अंदर जो है ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है, तो काफ़ी फास्ट और अच्छा आपको रिफ्रेश रेट देखने मिलेगा। iPhone 11 जो है ये एलसीडी पैनल के साथ साथ जो है एक सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है, तो यहाँ पे आपको वो फास्ट रिफ्रेश रेट वाला जो इफेक्ट है वो देखने को नहीं मिलता है। इसका क्या आगे असर होता है वो मैं आगे बताऊंगा आपको। Display के अंदर जो pixels per inch, pixel density जो है वो नथिंग फोन के अंदर है 402 पीपीआई और iPhone 11 के अंदर है 326 पीपीआई। दोनों भी जो है अराउंड टेन एटी पी के पैनल है, नथिंग फोन का टेन एटी पी है और iPhone 11 का एट ट्वेंटी एट पी है। तो यहाँ पे दोनों के अंदर अगर आप इक्वल डिस्टेंस से देखें तो आपको उतना ही क्रिस्प और क्लियर जो है दोनों display नजर आएंगे। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प एंड क्लियर नहीं, बहुत ही ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन के display नहीं है, फिर भी मीडिया कंजम्पशन के लिए जो है नथिंग वाला जो display है वो आपको बेटर लगेगा क्योंकि ओलेड पैनल है, डीपर ब्लैक्स है और बेटर कॉन्ट्रास्ट रेशियो के साथ आएगा। बाकी व्यूइंग एंगल्स दोनों display के काफी अच्छे हैं, इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। दोनों display की जो क्वालिटी है वो काफी अच्छी है। Display के मामले में नथिंग के पास एक एज है ओलेड पैनल का, तो आईफोन के पास एज है ज्यादा ब्राइटनेस का। नथिंग का जो ओलेड पैनल है ये सिर्फ पांच सौ निट्स की ब्राइटनेस देता है, जबकि आईफोन का जो एलसीडी पैनल है ये आपको देता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव निट्स की ब्राइटनेस। टिपिकल ब्राइटनेस की बात कर रहा हूँ, पीक ब्राइटनेस जो है नथिंग की ज़्यादा है, बारह सौ निट्स तक की जब आप एच डी आर कंटेंट व्यू करेंगे। लेकिन regular day to day life में आपको ये जो नथिंग का display है ये थोड़ा सा डल सा लगेगा आपको। ये बहुत सारे रिव्यूअर्स ने शिकायत किया, तो आप चेकआउट कर सकते हैं उनके भी वीडियोज़ की कि यहाँ पे नथिंग का जो display है वो उतना ब्राइट नहीं जितना होना चाहिए। और iPhone 11 के display के अंदर एक और चीज़ है कि यहाँ पे ट्रू टोन की टेक्नोलॉजी है। अब ट्रू टोन क्या करता है, जो एम्बिएंट लाइट होती है उसके मुताबिक display का जो कलर टेम्परेचर है, ये display पीला होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, वो सेट कर देता है, जिससे आपकी आंखों को तकलीफ नहीं होती। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। तो कुछ चीज़ों के अंदर एज है नथिंग के पास, कुछ चीज़ों के अंदर iPhone 11 के पास है। आपकी प्रेफरेंस कौन सी है ये कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है। आज display की बात हो ही चुकी है तो स्पीकर की बात भी कर लेते हैं। दोनों के अंदर डुअल स्पीकर है, एक स्पीकर जो है दोनों के ईयर पीस में और दूसरा स्पीकर बॉटम में है। स्पीकर का लाउडनेस कंपेरिजन करने की कोई जरूरत नहीं, दोनों इक्वली लाउड है। वही एटी, एटी फाइव डेसिबल के आसपास का पीक जो लाउडनेस है दोनों के speakers निकाल के देते हैं। तो यहाँ पे आपको कहीं भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगा। मीडिया कंजम्पशन की कौन सा डिवाइस आप प्रेफर करेंगे ये कंप्लीटली आपकी चॉइस है। ओलेड पैनल वाला जो लुक है आपको पसंद है तो नथिंग के लिए आप जा सकते हैं। अब Nothing Phone 1 और iPhone 11 के बारे में बात तो कंटिन्यू करेंगे हम, लेकिन आपके एप्पल के फ्री शेयर्स जो है वो भी मैं आपको देना चाहता हूँ, तो वो पहले दे देता हूँ। पावर ऑफ कंपाउंडिंग के ऊपर आपने काफी सारी वीडियोस देखी होगी कैसे हम अपना पैसा कहीं लगाते हैं और वो किस तरीके से कंपाउंड होता चला जाता है। और इसके लिए जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है SIP, जो कि होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। SIP के अंदर क्या होता है, ये काफी अफोर्डेबल होती है और आप थोड़ा थोड़ा पैसा लगा सकते हो हर महीने हर हफ्ते, जैसे आप सोचे वैसे। एक सिस्टमेटिक प्लान होता है, उसके मुताबिक आपका इन्वेस्टमेंट होता है। और SIP आपको मार्केट की वॉलेटिलिटी से भी जो है वो प्रोटेक्ट करती है। SIP के बारे में आपने सुना होगा म्यूचुअल फंड से रिलेटेड, लेकिन आप इंडिया में बैठे बैठे US Stock में भी SIP कर सकते हो। आप लोग कई बार रिग्रेट करते होंगे कि 10 साल पहले मैंने जो है अमेजॉन में, एप्पल में, ये सारी कंपनीज में इन्वेस्ट किया होता तो आज इतना पैसा होता। लेकिन आज US stock market में करेक्शन की वजह से काफी अच्छा मौका है आपको इन्वेस्ट करने का US Stocks में। I know आप बोलोगे कि US stock market में इन्वेस्ट करने पे बहुत सारे चार्जेस और कमीशन इन्वॉल्व होंगे और एक एक स्टॉक जो है काफी महंगा होगा। लेकिन देखो, अगर आप मेरी तरह INDmoney का इस्तेमाल करते हो US Stocks में इन्वेस्ट करने के लिए तो आप उन Stocks को फ्रैक्शंस में भी बाय कर सकते हो, मतलब एक स्टॉक का छोटा सा हिस्सा। और INDmoney पे कोई अकाउंट ओपनिंग फीस भी नहीं है, जीरो कमीशन है, जीरो ब्रोकरेज है, ताकि आप एक स्मॉल अमाउंट से भी अपनी फेवरेट यूएस कंपनी में इन्वेस्ट कर सको। मैं आपको INDmoney के साथ मिलकर एप्पल कंपनी के सेवन फिफ्टी रुपीज के शेयर जो है वो फ्री में दे रहा हूँ। आपको बस INDmoney डाउनलोड करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से और उस पर साइन अप कर लेना है। और जब अपना US stock account first time fund करेंगे तो आपको मिलेंगे एप्पल कंपनी के सेवन फिफ्टी रुपीज के free shares. INDmoney app से आप US Stocks में SIP mode में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो अपने US Stocks को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करके क्लेम करना मत भूलना। अगली चीज है दोस्तों अनलॉकिंग के मेथड्स, ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही आपके फोन की सिक्योरिटी होती है। तो नथिंग के अंदर आपको मिलता है एक फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि काफ़ी फास्ट है, एक्यूरेट है और ये अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और वहीं पे iPhone 11 में आपको मिलता है एक Face ID सेंसर जो कि ट्रू डेप्थ कैमरा सिस्टम है इसके अंदर। तो इससे क्या होता है, जैसे आप अनलॉक करते हो तो आपके चेहरे की एक्चुअली जो बायोमेट्रिक स्कैन है वो पूरा हो जाता है, जिसकी वजह से एकदम सिक्योर अनलॉकिंग होती है, as secure as fingerprint scanner. लेकिन नथिंग का जो Face ID है वो आईफोन जैसा सिक्योर नहीं है, सिर्फ कैमरा के ऊपर बेस्ड होता है। तो आप इसके बारे में और रिसर्च कर सकते हो, दोनों में से कौन सी आपकी प्रेफरेंस है उसके लिए आप जा सकते हैं। मेरी जो चॉइस है वो Face ID है, मैं आईफोन यूज़र हूँ तो मुझे उसकी आदत है और मुझे ये Face ID की जो कन्वीनियंस है और सिक्योरिटी है जो काफ़ी बेटर लगती है। अब performance की बात कर लेते हैं और इसके स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं तो दोनों के अंदर जो चिपसेट आता है उसमें ज़मीन आसमान का फर्क है। नथिंग के अंदर जो चिपसेट आता है that is Snapdragon seven seventy eight G plus, आठ जी बी और बारह जी बी के रैम वेरिएंट के साथ आता है। वहीं पे iPhone 11 जो है ये ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट के आता है और चार जी बी के रैम के साथ आता है। अब यहाँ पे चिपसेट जो है इसमें कितना फर्क है आपको गीकबेंच के स्कोर बताऊँ तो समझ में आ जाएगा। रैम में कितना फर्क है मैं आपको बता देता हूँ कि कोई फर्क नहीं है यहाँ पे रैम में। आप बोलेंगे चार जी बी का रैम और आठ जी बी का रैम का फर्क क्यों नहीं है, क्योंकि जो performance उस रैम से आप निकालेंगे उसमें कोई फर्क नहीं है, क्योंकि iOS का जो रैम मैनेजमेंट है, ऑप्टिमाइजेशन है, वो बेटर होता है एंड्रॉइड के मुकाबले, तो वहाँ पे रैम की रिक्वायरमेंट भी कम होती है। तो चार जी बी का रैम आईफोन में इज इक्वल टू आठ जी बी का रैम Nothing Phone 1 के अंदर, कोई इसमें फ़र्क नहीं महसूस होगा। Performance में आपको क्या डिफरेंस होगा आइए आपको गीकबेंच के स्कोर्स में बता देता हूँ। तो ये गीकबेंच के सिंगल कोर के स्कोर है सीपीयू के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है सिंगल कोर मल्टी कोर दोनों के अंदर ही। एप्पल का ए थर्टीन बायोनिक जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल है Nothing Phone 1 के मुकाबले। और भाई जीपीयू का performance तो कुछ बोलने की यहाँ पे बात ही नहीं है, ट्रिपल स्कोर किया है ऑलमोस्ट iPhone 11 ने Nothing Phone 1 के सामने। तो इतना ज़्यादा डिफरेंस है क्योंकि ए थर्टीन बायोनिक जो है अपने वक्त का फ्लैगशिप चिपसेट है और स्नैपड्रैगन seven seventy eight G plus जो है ये मिड रेंज वाला चिपसेट है, तो performance में ज़मीन आसमान का फ़र्क रहेगा। gaming में भी बहुत फ़र्क रहेगा, आगे gaming के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा वो चीज़। तो यहाँ पे अगर आपको performance चाहिए एकदम फुल ऑन के घोड़े की तरह भागे आपका फ़ोन, तो फिर iPhone 11 जो है आपको लेना चाहिए, क्योंकि ये performance आपको Nothing Phone 1 कभी भी निकालने नहीं देता। बहुत ही मिड रेंज का फ़ोन है और मिड रेंज का ही प्रोसेसर और performance इसके अंदर आपको देखने मिलेगा। स्टोरेज वेरिएंट्स की बात करें तो यहाँ पे नथिंग के पास एज है और डेफिनेटली ये एक बेटर ऑप्शन निकल के आता है फॉर द प्राइस, क्योंकि यहाँ पे वन ट्वेंटी एट जी बी और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की दो स्टोरेज वेरिएंट्स है, जबकि iPhone 11 में सिक्सटी फोर और 128 दो ही स्टोरेज वेरिएंट अभी करंटली आते हैं। 256 का ऑप्शन एप्पल ने हटा दिया। हालांकि ये जो मेरा iPhone 11 है टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला पहले मिलता था। तो अगर आप ज़्यादा स्टोरेज चाहते हैं कम प्राइस के अंदर तो नथिंग के लिए आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि iPhone 11 में आपको जो बेस स्टोरेज है वो सिक्सटी फोर जी बी मिलती है। अब gaming के बारे में बात करने के पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो है display का, लेकिन gaming में ये display जो है कुछ काम नहीं आने वाला। स्मूथ और एक्सट्रीम यानी कि सिक्सटी एफ पी एस मैक्सिमम जो है फ्रेम रेट दोनों ही फ़ोन सपोर्ट करते हैं। iPhone 11 ज़्यादा कर सकता है क्योंकि उसके पास पावर है, लेकिन उसका display सपोर्ट नहीं करता, और Nothing Phone 1 जो है वो सपोर्ट कर सकता है क्योंकि उसका display है, लेकिन उसका चिपसेट सपोर्ट नहीं कर सकता। तो दोनों ही फ़ोन जो है मैक्सिमम सिक्सटी फ्रेम्स पर सेकेंड का ही आपको सपोर्ट देंगे बीजीएमआई खेलने में। हालांकि आईफोन आपको कांस्टेंट सिक्सटी एफ पी एस दे सकता है या सिक्सटी एफ पी एस के करीब, लेकिन नथिंग नहीं दे पाएगा क्योंकि वहाँ पे आपको जो है वो performance नहीं देखने मिलती जो आईफोन में। अब यहाँ पे बात करें इस कैमरास के बारे में, तो सबसे पहली बात दोनों फोन का जो camera का इंटरफेस सेम है, क्योंकि नथिंग वालों ने सीधा सीधा जो इंटरफेस है वो आईफोन से चुरा लिया है, तो लुक भी कॉपी कर लिया और camera का इंटरफेस भी अच्छा नहीं लगा मुझे। एनीवेज सिंपल है, इजी टू यूज़ है, तो मेरे जैसे आईफोन यूज़र के तो अच्छा है भाई camera कंपैरिजन करने के लिए कि दोनों का जो इंटरफेस सेम है, तो काफ़ी आसानी से मैं जो है फोटोज़ वीडियोज़ ले सकता हूँ। अब यहाँ पे जो रियर फेसिंग camera है आईफोन में बारह बारह मेगापिक्सल के है, नथिंग में जो है पचास पचास मेगापिक्सल के। फ्रंट फेसिंग camera iPhone बारह मेगापिक्सल का है, नथिंग का जो है सोलह मेगापिक्सल का है। लेकिन आईफोन के पास जो है बहुत बड़ा एडवांटेज है कि फोर के सिक्सटी एफ पी एस सभी camera से वो शूट कर सकता है, जबकि नथिंग रियर फेसिंग camera से सिर्फ फोर के थर्टी एफ पी एस और फ्रंट फेसिंग camera से सिर्फ ten eighty thirty F P S shoot कर सकते हैं। हालांकि दोनों के जो रियर फेसिंग camera में जो मेन camera लेंस है उसके अंदर आपको ओ I S देखने मिलता है और दोनों के अंदर एक वाइड एंगल और एक अल्ट्रा वाइड एंगल का लेंस है। चलिए बाहर चलते हैं, जाके शूट करके आपको मैं बता देता हूँ कि दूध का दूध और पानी का पानी दोनों में से बेटर कौन सा है। ये सेल्फीज़ है दोनों फ़ोन्स की। यहाँ पे नथिंग में देख लो स्किन कितनी स्मूथ कर दिया है इसने, जो एक्चुअल स्किन टोन है या जो टेक्सचर होता है स्किन का, जो हेयर का होता है, वो कुछ भी यहाँ पे जो है रिटेन नहीं किया है। और यहाँ पे दोनों फ़ोन के अंदर एक चीज़ की कमी लगी फ्रंट फेसिंग camera में कि स्काई जो है दोनों ने ही ब्लो आउट कर दिया, तो दोनों के अंदर जो है स्काई इतना अच्छा नहीं नजर आ रहा फ्रंट फेसिंग camera में। ये फ्रंट फेसिंग camera से ली गई पोर्ट्रेट फोटोज है दोनों फ़ोन के अंदर। यहाँ पे भी नथिंग ने पूरा स्किन स्मूथनिंग कर दिया है, कुछ भी नेचुरल फोटो जो है इसने निकाला नहीं। हालांकि स्टिचिंग जो है बैकग्राउंड की जो ब्लर हुआ है फोरग्राउंड और बैकग्राउंड, उसमें जो है नथिंग ने बेटर काम किया आईफोन के मुकाबले, लेकिन फोटो आईफोन की बेटर आई है, स्किन टोन पे ही देख के आपको समझ में आ जाएगा। रियर फेसिंग camera से ली गई नॉर्मल स्टिल फोटो है मेन लेंस से, और यहाँ पे देखिए आप स्काई में ही आपको समझ में आ जाएगा कि नथिंग ने जो है कितना बुरा काम किया है। स्काई जैसे है ही नहीं, एकदम वाइट कर दिया उसने, ब्लो आउट कर दिया पूरा। आईफोन ने जो है फैंटास्टिक काम किया, स्किन टोन भी अच्छी आई है, फोटो की क्वालिटी भी अच्छी है, स्काई भी देखेंगे डायनामिक रेंज वगैरह एकदम प्रॉपर है। और सेम चीज़ रिपीट होती है अगर हम लेते हैं पोर्ट्रेट फोटोज़ पिछले camera से, रियर फेसिंग camera से, तो यहाँ पे भी वही चीज़ है। हालांकि जो स्टिचिंग है फोरग्राउंड और बैकग्राउंड की जो ब्लर है वो नथिंग में मुझे बेटर लगा आईफोन के मुकाबले, लेकिन आईफोन की फ़ोटो बेटर निकल के आई है। अब यहाँ पे कार की फ़ोटो देख सकते हो आप, दोनों जो है अलग अलग कलर निकाल रहे हैं। कार का जो एक्चुअल कलर है, जो आईफोन वाला है, वो कलर है जो वाइट के अंदर है। इसने बहुत ही ज़्यादा कूलर टोन पे नथिंग ने लिया है, तो कुछ इंप्रेसिव नहीं लगा मुझे यहाँ पे rear facing camera Nothing phone one का। और यहाँ पे ये नज़दीक से मैंने एक फ़ोटो लिया है कुछ फूलों का, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आईफोन की जो फुटेज है या जो फ़ोटो है, जो स्टिल इमेज है, वो ज़्यादा बेहतर निकल के आई है। डिटेल्स भी ज़्यादा कैप्चर हुए हैं, साथ ही साथ जो कलर्स है वो भी पंचियर है। और पैनोरामिक फ़ोटो लिया ये सबसे पहले जो आप देख रहे हो नथिंग की है। यहाँ पे जो है लैक ऑफ डिटेल आपको नज़र आएगा, हालांकि स्काई में यहाँ पे डिटेल्स है, लेकिन जो ग्रास वगैरह है उसके डिटेल्स आपको समझ में नहीं आएंगे सही से। और ये iPhone 11 की फुटेज है, ना सिर्फ कलर्स वाइब्रेंट है, ज़्यादा पंचियर है, बल्कि ग्रास का भी जो डिटेल्स है वो ज़्यादा यहाँ पे iPhone 11 ने निकाला है।
फ्रंट फेसिंग camera की वीडियो देख रहे हो आप Nothing Phone 1 और iPhone 11 की। Nothing Phone 1 जो है ये ten eighty p thirty F P S maximum support करता है, और iPhone 11 जो है ये फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक जाता है, पर मैंने इसको थर्टी एफ पी एस पे रखा है। क्यों ऐसा है? ताकि फ्रेम रेट जो है वो मैच हो जाए। अब फील्ड ऑफ व्यू जो है किसका ज़्यादा वाइड है वो देखिए, मुझे नथिंग का थोड़ा वाइड लग रहा है। और यहाँ पे बाकी जो क्वालिटी है वीडियो की वो किस में बेटर निकल के आती है, इसका फैसला आप खुद करेंगे। ऑडियो का जो सिंबल है वो भी आपको देखने मिल जाएगा, ताकि आपको समझ में आ जाए कि ऑडियो जो है वो किस में बेटर आ रही है।
फ्रंट फेसिंग camera की वीडियो क्वालिटी और स्टेबलाइजेशन इतनी ख़राब आएगी मैंने सोचा नहीं था। फ़ोन पे तो समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने अपने लैपटॉप में दोनों चीज़ें डाला, दोनों वीडियोस डाला, तब समझ में आया कि Nothing Phone 1 की जो वीडियो क्वालिटी है फ्रंट फेसिंग camera की वो कम्प्लीटली बेकार है, मतलब यूजलेस क्वालिटी बोल सकते हो आप। कितना गंदा स्टेबलाइजेशन है जो है वो आपके सामने है। और यहाँ पे डिटेल्स भी बेकार कैप्चर किया है और स्किन टोन जो है पूरा इसने वाइट कर दिया है, सफ़ेद ही कर दिया है, जिसकी वजह से जो है ओवर एक्सपोज शॉट जो बोलते हैं वो निकल के आ रहा है। दोनों सेम माउंट पे माउंटेड है और यहाँ पे नथिंग की स्टेबलाइजेशन कितनी ख़राब है वो आपके सामने एग्जाम्पल मौजूद है।
दोनों फ़ोन के रियर फेसिंग camera में फोर के थर्टी एफ पी एस से आप मुझे देख रहे हो। ऑडियो वगैरह आप जो है पता लगा लीजिए वो सिंबल से। और यहाँ पे थर्टी पे इसलिए रखा मैंने iPhone 11 को सिक्सटी तक जा सकता है, लेकिन नथिंग के अंदर फोर के थर्टी मैक्सिमम सपोर्ट करता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऐसे पैन हो जाता हूँ और यहाँ पे लेंस स्विच करेंगे हम लोग एक एक करके। सबसे पहले iPhone 11 पे स्विच करेंगे तो यहाँ पे ये अल्ट्रा वाइड में चले गए हम लोग। लेंस स्विचिंग कैसी हो रही है आपको समझ में आ जाएगा। इसमें अब वो ऑप्शन नहीं है, इसमें जूम इन इन का ऑप्शन है जहाँ पे टू एक्स पे जाते हैं हम लोग, तो टू एक्स पे जा सकते हैं। फिर से iPhone 11 को जो रेगुलर लेंस है उस पर लेके आ जाएंगे हम लोग। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसा आपको यहाँ पे डिफरेंस देखने मिल रहा है। अब मैं अपने हाथ में ले लेता हूँ दोनों फोन्स।
अब यहाँ पे मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, दोनों में से किसी भी फ़ोन में आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो रही है। यहाँ पे स्टेबलाइजेशन देख लीजिए, नथिंग की तरफ अगर आप गौर से देखेंगे तो ये फुटेज जो है थोड़ी सी लहराती हुई और थोड़ी सी जर्की निकल के आती है। हालांकि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन तो ऑन ही रहता है बाय डिफॉल्ट, ई I S भी जो है मैंने ऑन करके रखा है और एप्पल के आईफोन के अंदर ये सब ऑन ऑफ का ऑप्शन होता नहीं है। तो स्टेबलाइजेशन जो है आईफोन में आपको कमाल देखने मिलेगी, नथिंग में जो है उतनी कोई ख़ास यहाँ पे देखने मिलेगी नहीं, तो ये बात का ध्यान रखना। तो वीडियो क्वालिटी में नथिंग जो है और स्टेबलाइजेशन में थोड़ा पुअर ही है, लेकिन रियर फेसिंग camera से फिर भी वीडियो जो है वो ठीक ठाक आती है। फ्रंट फेसिंग camera की तो एकदम बुरी थी और डायनामिक रेंज भी यहाँ पे ठीक ठाक ये कैप्चर करता है।
और स्काई भी मैंने आपको अभी दिखाया तो ठीक ठाक ही स्काई जो है इसने कैप्चर किया है। अब क्लोजअप वाली वीडियो देख लीजिए दोनों फ़ोन में, तो यहाँ पे दोनों ने अच्छा काम किया, नथिंग ने भी फोकस प्रॉपर किया है। बी देखिए कितनी खूबसूरत नज़र आ रही है, और आईफोन में भी जो है बहुत अच्छा काम किया आईफोन ने भी, लेकिन यहाँ पे जो कलर्स है और जो डिटेल्स है वो ज़्यादा अच्छे से iPhone 11 में कैप्चर होती है, बस इतना ही फ़र्क है। बाकी नथिंग भी ठीक ठाक जो है वीडियो ले लेता है पीछे से। भाई क्विक ऑटो फोकसिंग टेस्ट भी मैंने जो है दोनों फ़ोन के साथ किया, तो यहाँ पे चाबी है, देखो मैं फट से नज़दीक लेके आता हूँ दोनों फ़ोन के, तो अभी iPhone 11 जो है फटाफट फोकस करता है, नथिंग भी अच्छे से फोकस कर रहा है। लेकिन यहाँ पे भी अगेन जो इमेज की क्वालिटी है वो iPhone 11 में बेटर निकल के आती है, लेकिन फोकसिंग में नथिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे फोकस हंटिंग वगैरह का इशू मुझे नज़र नहीं आया, जो कि एक अच्छी बात है। कैमरा कंपैरिजन आपने देख लिया, जैसे सब लोग बोलते हैं कि आईफोन का कैमराज में वीडियोज़ में कोई तोड़ नहीं है, तो आंसर वही है, सिंपल सा है आपके सामने। कैमरा अगर आपकी चॉइस है, नथिंग की तरफ आपको देखना भी नहीं चाहिए, बिल्कुल भी मीडियोकर कैमरा, मीडियोकर से भी जो है बुराई मैं बोलूँगा, less than average, below average camera है इसमें थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में। मुझे इसमें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया, बाकी आपकी मर्जी है। स्टेबलाइजेशन चीज़ जो है मैंने कंपेयर करके आपको बता दिया, आपको यकीन नहीं होता तो जाइए जाके चेक कर लीजिए किसी स्टोर वगैरह में, वहाँ से वीडियो रिकॉर्ड करके आप जो है कंपेयर कर सकते हैं, जहाँ पे आईफोन भी है और नथिंग भी है, या फिर नथिंग भी है तो उसको चेकआउट कर लीजिए। आईफोन की कैपेबिलिटी जो है कैमरा की वो काफ़ी अच्छी है, सभी जानते हैं। अभी बैटरी charging और ये सारी चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे बैटरी की जो कैपेसिटी है नथिंग की है वो साढ़े चार हज़ार एम एच की है, आईफोन की जो है तीन हज़ार एक सौ एम एच की है। लेकिन इससे घबराना मत, क्योंकि आईफोन्स के अंदर जनरली थोड़ी बैटरी जो कैपेसिटी वो कम आती है, लेकिन बैटरी लाइफ ज़्यादा निकाल के देता है। जैसे आईफोन 13 प्रो और 13 प्रो मैक्स तीन से चार हज़ार एम एच कैपेसिटी के बीच में ही इनकी बैटरी कैपेसिटी है। लेकिन दुनिया में सबसे ज़्यादा बैटरी बैकअप देने वाले फ़ोन्स जो है स्मार्टफोन्स यही है फ्लैगशिप मॉडल्स के अंदर। सैमसंग के फ़ोन्स भी पाँच पाँच हज़ार एम एच कैपेसिटी की बैटरी के साथ जो है इतनी बैटरी लाइफ निकाल के नहीं देते। तो आईफोन की बैटरी लाइफ आपको अच्छी मिलेगी, नथिंग और आईफोन दोनों ही आपको फुल डे बैटरी लाइफ मिलेगी। तो यहाँ पे कोई इसके अंदर कंपैरिजन बनता नहीं है, सिमिलर ही है। और रही बात charging की, तो नथिंग फ़ोन सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वॉट की फास्ट charging, आईफोन सपोर्ट करता है ट्वेंटी वॉट की फास्ट charging. तो यहाँ पे आपको नथिंग में फास्टर charging देखने मिलती है, लेकिन आईफोन की बैटरी कम है कैपेसिटी, तो इक्वली गुड जो है फास्ट charging आपको दोनों में देखने मिल जाएगी। कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक डेढ़ घंटा दोनों ही लेंगे और चार्ज कर देंगे। बैटरी लाइफ भी दोनों में अच्छी है। दोनों के अंदर आपको मिलेगी वायरलेस charging का सपोर्ट। तो ये एक नथिंग ने अच्छा किया है कि इस प्राइस पॉइंट में एंड्रॉइड फ़ोन में ये मिलता नहीं, आईफोन में तो सभी में आ जाता है, लेकिन एंड्रॉइड फ़ोन में मिलता नहीं, तो उसने ये इंक्लूड कर दिया। प्लस यहाँ पे रिवर्स वायरलेस charging भी है, तो आपका एयरपॉड्स वगैरह है, आप पीछे लगा के आराम से जो है अपने फ़ोन के उसको चार्ज कर सकते हैं, जो कि आईफोन में एक मिसिंग फीचर मैं बोलूँगा, एक अच्छा फीचर है नथिंग यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट पे लेके आया। अब तक तो आपने वीडियो देखते देखते अपना दिल बना लिया होगा कि कौन सा फ़ोन आपके लिए सही है, Nothing Phone 1 जो है वो विनर है या फिर iPhone 11। देखो कुछ फैक्टर्स नथिंग में अच्छे, कुछ फैक्टर्स आईफोन में अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे जो फाइनल डिसाइडिंग फैक्टर है वो इस बेस पे भी होना चाहिए कि आपको iOS पसंद है या फिर आपको चाहिए एंड्रॉयड। अब यहाँ पे नथिंग की मैं डेफिनेटली तारीफ़ करना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने प्लेन एंड्रॉयड दिया, एकदम क्लीन एंड्रॉयड दिया है। इस यूआई के अंदर कोई भी ब्लोटवेयर नहीं है, कुछ कचरा नहीं है। अगर आप यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल खोल लो या फिर कंट्रोल सेंटर खोल लो, यहाँ पे आपको एड्स देखने नहीं मिलेंगे। तो ये बहुत ही कमेंडेबल जॉब है, क्योंकि एंड्रॉयड सेक्टर के अंदर इस प्राइस पॉइंट में या फिर महंगे फ्लैगशिप्स के अंदर भी सैमसंग भी जो एड भर भर के दे देता है अपने फ़ोन के अंदर, तो पैसा लेने के बाद एड्स वगैरह आपको देखने मिलते हैं। ये जो है यहाँ पे तारीफ के काबिल काम किया है नथिंग ने। तो यहाँ पे आपको एकदम क्लीन पिक्सल जैसा एक यूआई चाहिए तो आपको Nothing Phone 1 के लिए जाना चाहिए। एंड्रॉयड फ़ोन्स के अंदर इस प्राइस पॉइंट में ऐसा फ़ोन मिलना जो है ये थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, और अच्छा लगा मुझे ये यूआई के मामले में। बाकी देखो बहुत सारी चीज़ें इसमें कचरा है जो है वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन ये चीज़ अच्छी है तो ये मैं आपको बता रहा हूँ। और आईफोन तो कोई भी ले लो, उसके अंदर जो iOS होता है वो तो एकदम जैसे प्लेन एंड्रॉयड है वैसे ही होता है, लेकिन विद एडिशनल फीचर्स। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा एप्लीकेशंस वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं, आईफोन के अंदर भर भर के फीचर्स जो है एप्पल ने दिया है। इसमें तो iOS 16 भी आ रहा है, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और मज़ा जो है एकदम नेक्स्ट लेवल का आएगा। मतलब iOS की स्मूथनेस, उसके एप्लीकेशन, उसके गेम्स, एकदम मज़ा आता है। सोशल मीडिया भी आप यूज़ करेंगे तो आईफोन जो है बेटर चॉइस रहेगी। दोनों में से कोई चूज़ करना होता तो मैं iOS ही चूज़ करता, क्योंकि एंड्रॉयड जो प्लेन एंड्रॉयड है उसके मुकाबले मच मच सुपीरियर है iOS। बाकी हर एक की ये पर्सनल चॉइस और प्रेफरेंस हो सकती है। रही बात सॉफ्टवेयर अपडेट की, तो नथिंग यहाँ पे 3 साल का सॉफ्टवेयर अपडेट का प्रॉमिस कर रहा है, 4 साल की सिक्योरिटी अपडेट्स, और iPhone 11 पे भी आराम से 3 साल के मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट्स आएंगे iOS 16, 17, 18। तो दोनों में से किसी के लिए भी जा सकते हो इस चीज़ के लिए। लेकिन जो performance iPhone 11 निकाल के देता है उसके हिसाब से मैं बोल सकता हूँ कि फ्यूचर अपडेट्स के साथ भी iPhone 11 will be a better performer. अब यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट बच जाता है कि आपको 4G हैंडसेट चाहिए या 5G। iPhone 11 के ऊपर आप इतना पैसा डालने के बाद भी आपको एक 4G फ़ोन मिलता है, तो ये बात का ध्यान रखना। हो सकता है 2 3 4 साल के बाद जब 5G आए उस टाइम पे आपका iPhone 11 जो है 4G पे रहे। 4G तो उस टाइम पे भी चलेगा, लेकिन 5G जो है आप इस पर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, नथिंग पे इस्तेमाल कर पाएंगे, क्योंकि नथिंग जो है एक 5G फ़ोन है। अब आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि सारे फैक्टर्स के ऊपर एक फ़ोन बेटर है लेकिन वो 4G है, और एक फ़ोन जो है वो सारे फैक्टर्स में थोड़ा सा पीछे रह जाता है या काफ़ी कुछ कुछ चीज़ों में पीछे रह जाता है, लेकिन वो 5G है तो मैं उसके लिए जाऊँगा। ये आपकी मर्जी है कंप्लीटली। आपको दोनों में से कौन सा बेटर लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। और स्टार्टिंग में मैंने आपको INDmoney ऐप के बारे में बताया था और बीच में आपको बताया था कि किस तरीके से आप अपने एप्पल के फ्री शेयर्स ले सकते हो, तो उसको डाउनलोड इंस्टॉल करना मत भूलना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके उस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लीजिए। और फर्स्ट टाइम जब अपना यूएस का स्टॉक अकाउंट फंड करेंगे तो आपको एप्पल के सेवन फिफ्टी रुपीज़ के फ्री शेयर्स मिलेंगे। INDmoney एक सेफ और सिक्योर एप्लीकेशन है, इसको 5 मिलियन से ज़्यादा इंडियंस जो है यूज़ करते हैं और इस पर ट्रस्ट करते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद है इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.